Welcome back to आपका अपना चैनल shapers education. मैं आपका दोस्त, आपका मेंटोर ca mohit taparia, और हम हमेशा की तरह वापस से कुछ एक अमेजिंग सा वीडियो लेके आए हैं। हम आज पढ़ने वाले हैं वही चैप्टर जो हमने पहले स्टार्ट किया था। यह है chapter number 4, 12th Gujarat board की टेक्स्ट बुक का। चैप्टर का नाम था reconstruction of partnership. हमने इसके ऑलरेडी दो वीडियो बना दिए हैं जिसमें हमने इलस्ट्रेशन 1 टू 9 सारे कवर किए। फर्स्ट वीडियो के अंदर हम लोगों ने गेन सेक्रीफाइस रेशियो सीखा था। सेकेंड वीडियो में हमने revaluation account सीखा था। आज बारी हमारे तीसरे वीडियो की, जहां पे हम सीखने वाले हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिजर्व्स, राइट। जो भी हमारे पास रिजर्व्स होते हैं, जो भी हमारे पास प्रॉफिट्स होता है, उसको हम किस तरह से बांटेंगे at the time of reconstruction of partnership, वो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सो आपका काम रहेगा, यहाँ बने रहिए। मैं आज आपको इलस्ट्रेशन नंबर 10 टू 12 पूरे करवाने वाला हूँ सारे कॉन्सेप्ट्स के साथ में। मैं आपको सारे इलस्ट्रेशंस बहुत ही डिटेल में बताने वाला हूँ, ठीक है बच्चा। सो आपको यही बने रहना है, एक एक सम यहाँ पे मैं सॉल्व करूंगा आपके लिए ऑनलाइन, ठीक है। चलिए सो स्टार्ट करेंगे हम हमारे छोटे से चैप्टर के साथ में। एक छोटा सा लास्ट सा वीडियो हम बनाएंगे जिसमें हम सारे इलस्ट्रेशंस कवर कर लेंगे। उसके बाद में एक वीडियो और आएगा जिसमें मैं सारे एक्सरसाइज के सम्स आपको बताने वाला हूँ। वो वीडियो थोड़ा सा बड़ा रहेगा बट ठीक है, करना पड़ेगा, we don't have an option, right बच्चा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं हम हमारा आज का टॉपिक, जहां पे हम सीखने वाले हैं रिवैल्यूएशन के बाद का पॉइंट जिसका नाम है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिजर्व्स। सो बच्चा लोग, आप सबको यहाँ पे दिख रहा होगा हमारा आज का टॉपिक रहने वाला है revaluation, sorry distribution of reserves and accumulated profit के बारे में। हम सबको पता है कि हमारे यहाँ पे चार तरीके के प्रॉफिट को हम partners में बांटेंगे। वैसे और भी होते हैं बट आपके बुक के हिसाब से, आपके सम्स के हिसाब से आपको चार तरीके के रिजर्व्स को हमेशा से पार्टनर में बांटना है, जिसमें सबसे पहला होता है जनरल reserve, उसके बाद में होता है profit and loss account, ठीक है, उसके बाद में होता है workman compensation reserve and the last one is investment fluctuation reserve. ये चारों के चारों रिजर्व्स हमेशा से partners में डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं। किस रेशियो में भैया? ओल्ड partners ओल्ड रेशियो में। हमेशा हमेशा ये चारों रिजर्व्स partners में बटे जाएंगे, ओल्ड partners ओल्ड रेशियो में। मतलब ये रिजर्व्स हमेशा से reserve है, मतलब क्रेडिट बैलेंस है, इन्हें बांटने के लिए हम सारे रिजर्व्स को करेंगे डेबिट। सो हम कर देंगे रिजर्व्स को डेबिट और सामने आ जाता है partners कैपिटल, जो किस रेशियो में होगा? मैंने कहा था ओल्ड partners ओल्ड रेशियो में आपको बांटना रहेगा। आपको हमेशा रिजर्व्स को बांटना है ओल्ड partners को ओल्ड रेशियो में। बट इसका एक एक्सेप्शन है and that is this PNL account. अगर सपोज कर लेते हैं पीएनएल अकाउंट का डेबिट बैलेंस होगा, मतलब पीएनएल अकाउंट में लॉस है। अगर पीएनएल अकाउंट का डेबिट बैलेंस है तो आपको इस एंट्री का रिवर्स करना है।
आपको इस एंट्री का रिवर्स करना है। पीएनएल अकाउंट का डेबिट बैलेंस है मतलब पीएनएल डेबिट में है, सो आपको करना पड़ेगा पीएनएल अकाउंट को क्रेडिट और सामने आ जाएगा partners capital account, again old partners old ratio. So खाली इतना सा ध्यान रखिएगा कि there are chances, there are possibilities कि आपका प्रॉफिट कभी कभार नेगेटिव हो, तो ब्रैकेट में वहां लिखा होगा डेबिट। अगर ब्रैकेट में डेबिट लिखा है मतलब आपका प्रॉफिट नेगेटिव है, और अगर आपका प्रॉफिट नेगेटिव है तो आपको एंट्री को रिवर्स करना पड़ेगा। वाइसा वर्सा अगर पीएनएल अकाउंट के ब्रैकेट में लिखा है क्रेडिट मतलब इट्स नॉर्मल वन, सो आपको नॉर्मल reserve की तरह उसको डिस्ट्रीब्यूट करना रहेगा। सो ये एक छोटा सा इंपॉर्टेंट सा पॉइंट है, आपको इस पॉइंट को ध्यान में रखना रहेगा। This was as simple, right बच्चा? ये बहुत ही सिंपल सा पॉइंट था, हमें इसे ध्यान रखना है। चलिए मैं आपके साथ में एक सम पहले करवाऊंगा आपको। तो चलिए चालू करते हैं आज हम लोग हमारे Illustration नंबर 10 के साथ में। Illustration नंबर 10 आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मैं क्वेश्चन फिर भी आपके लिए रीड करूंगा। अगर बाई चांस आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत ज्यादा छोटा है, आप अगर अपने मोबाइल फोन पे ये वीडियो देख रहे हैं तो शायद आपको देखने में थोड़ी सी डिफिकल्टी आएगी, क्वेश्चन को आपको शायद पूरा क्लियरली समझने में डिफिकल्टी आएगी। तो मैं सजेशन दूंगा आपको कि प्लीज आप लोग अपनी Accounts की टेक्स्ट बुक बाजू में लेके बैठिए, या आपके टेक्स्ट बुक का Illustration नंबर 10 है, आप क्वेश्चन वहां से पढ़ लीजिए, आंसर्स आपको यहाँ पे बहुत ब्यूटीफुली दिखेंगे, that's a promise. And then too I would recommend कि हमेशा से प्लीज अगर आप ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं so go for an iPad और टैब और कंप्यूटर, राइट, जहाँ पे थोड़ा बड़ा स्क्रीन में आपको दिखे और आपको कुछ नए परचेजेस करने की जरूरत भी नहीं है। मैंने आपको पहले भी कहा था, अगर आप अपने मोबाइल फोन में भी पढ़ रहे हैं तो आप उसको अपनी टीवी के साथ में स्क्रीन शेयर कर सकते हैं। अगर आपका टीवी स्मार्ट टीवी नहीं है तो आजकल बहुत डिवाइसेस आते हैं, गूगल क्रोम आता है, बहुत सारे डिवाइस आते हैं जिनको आप इजीली अपने टीवी से कनेक्ट करके आप अपने मोबाइल के सारे वीडियोस टीवी में देख सकते हैं। थोड़ा आंखों पे प्रेशर कम पड़ेगा बच्चा, ध्यान रखिए, राइट। चलिए सो हम स्टार्ट करेंगे Illustration नंबर 10 के साथ में। Illustration नंबर 10 में हमें कहा गया है कि हमारे पास दो partners है, राम और रहीम, दोनों का रेशियो है फोर इज टू थ्री का। हमें कहा गया है कि profit and loss account का डेबिट बैलेंस हमें दिया हुआ है। प्लीज ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे हमारे पास profit and loss account का डेबिट बैलेंस है, मतलब ये नेगेटिव बैलेंस है, इसकी एंट्री रिवर्स होगी। हमें दे रखा reserve फंड, चलिए ठीक है, ये भी हम बांटेंगे। अरे तेरी ये क्या दे दिया, वर्कमैन प्रॉफिट शेयरिंग फंड कभी भी डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता है, सो इसका कोई भी इफेक्ट आपको देना नहीं है। उसके बाद में आएगा वर्कमैन एक्सीडेंट कंपेंसेशन फंड, इसे भी हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। आगे बढ़ते हैं, on the above date Ram Rahim decided to change the ratios to one is to one, fine enough. और हमारे कहा, हमें आगे एक इंफॉर्मेशन दी है कि claim of 5000 is outstanding against workman accident compensation fund. Fund में से हमें 5000 का क्लेम देना है, मतलब हमारे पास फंड था 26,000 का, उसमें से हमें 5000 का क्लेम देना है, मतलब बच्चा हमारे पास फंड बचा है सिर्फ 21,000 का। हम खाली यही फंड डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, इस फंड से हमें कुछ भी लेना देना नहीं है। अगर बाई चांस आपके पास कोई फंड हो, उस फंड के सामने कोई क्लेम हो, तो आपको क्लेम को हटा देना है, फिर बचे कुछ फंड को आपको डिवाइड करना रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बांटते हैं जो हमारे पास पॉजिटिव फंड्स थे, जिसमें आ गया reserve एंड सरप्लस और आ गया वर्कमैन एक्सीडेंट कंपेंसेशन फंड। इसे मैं डिस्ट्रीब्यूट करूंगा। ये दोनों फंड्स है, रिजर्व्स है, हर फंड और हर reserve का क्रेडिट बैलेंस होता है, इन्हें बांटने के लिए हम करेंगे डेबिट। सो हमारी एंट्री हो जाएगी reserve फंड अकाउंट डेबिट। कितने से डेबिट होगा भैया? 42,000 से डेबिट होगा। सामने वर्कमैन एक्सीडेंट कंपेंसेशन फंड ये आ जाएगा 21,000 और ये हम बांट देंगे राम में और रहीम में। ये हम बांटने वाले हैं राम और रहीम में। चलिए देखते हैं कैसे होगा। सो हम करने वाले हैं 42,000 प्लस 21,000 को हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है, जो टोटल होता है 63,000 को हम किस रेशियो में बांटेंगे? मैंने कहा था आपको ओल्ड partners ओल्ड रेशियो, जो कि यहाँ पे है फोर इस टू थ्री का, मतलब 63,000 को हम बांटने वाले हैं फोर इस टू थ्री, मतलब आ जाएगा सेवन, सेवन मतलब आ जाएगा नाइन, सो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड और नाइन फोर जा थर्टी सिक्स थाउजेंड। सो हम लोगों ने बांट दिया है इसे फोर इस टू थ्री के रेशियो के अंदर, राइट। सो हमने एक को दिया है थर्टी सिक्स थाउजेंड, दूसरे को हमने दिया है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। इसके साथ हमारे दो रिजर्व्स का काम हो गया। अब बात रहेगी भैया profit and loss account की। मैंने कहा था अगर profit and loss account का बैलेंस नेगेटिव है, राइट, डेबिट बैलेंस है, तो आपको उसको उल्टी एंट्री करना पड़ेगा, मतलब उसको आपको करना पड़ेगा क्रेडिट। तो आप कर देंगे पीएनएल अकाउंट को क्रेडिट कितने से भैया, 40,000 से, और उसे आप बांट देंगे राम और रहीम के अंदर उनके रेशियो में, दैट इज फोर इस टू थ्री, मतलब आ जाएगा यहाँ पे एक पार्टनर को हम दे देंगे 8,000 और दूसरे को हम दे देंगे 6,000। हमारा काम खत्म हो गया। सो आपको दो अलग-अलग एंट्री करनी पड़ेगी, एक एंट्री होगी पॉजिटिव रिजर्व्स की, एक एंट्री होगी जो reserve माइनस में है, दैट इज डेबिट में है। अगर आप चाहें तो इन दोनों की कंबाइन एंट्री भी कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे देखिए इस तरह से, अगर आप चाहें तो ऐसे कर देंगे reserve fund account debit which is 42,000, workman accident compensation fund 26 में से हमने 5,000 निकाले तो बच गया 21,000, profit and loss account जो कि है हमारा 14,000, और बाकी जो बच गया है उसको आप राम और रहीम में बांट देंगे in old partners old ratio. चलिए भैया देख लेते हैं, तो 42,000 प्लस 21,000 टोटल आ गया 63,000। इसको हम बांट, इसमें से हम निकाल लेंगे प्रॉफिट का negative balance that is 14,000 minus, बच जाएगा 49,000। इसको आप डिवाइड कर देंगे partners में, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन एंड सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट। सर बात वही रहनी है, आप दो एंट्री करो या आप एक कंबाइन एंट्री करो, कोई फर्क नहीं पड़ना है। एग्जामिनर आपको इक्वल गुड मार्क्स देने वाला है। Both are completely fine and okay, दोनों में से किसी में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। I hope this particular question is clear. I hope illustration number 10 is completely clear. यहाँ पे हमने एक नया टॉपिक सीखा है, वो है distribution of reserve का। बताइए बच्चा, यहाँ तक किसी के मन में कोई तकलीफ हो, कोई डाउट हो, कोई चिंता हो तो आप 100% अपने कमेंट सेक्शन में जाके लिख सकते हैं। हम आपके सारे के सारे कमेंट्स को बहुत सीरियसली लेते हैं, बहुत सीरियसली पढ़ते हैं और हम सारे कमेंट्स पे रिएक्ट करने की, आंसर्स देने की कोशिश करते हैं। ठीक है बच्चा, सो ये था हमारा Illustration number 10। अगर आपके आगे हो तो थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे Illustration number 11 की तरफ हम लोग आज। चलिए बच्चा लोग, सो बढ़ेंगे हम थोड़ा सा आगे और हम आने वाले हैं अपने Illustration number 11 की तरफ। राइट है बच्चा, Illustration number 11 अगेन मैंने क्वेश्चन का पूरा स्क्रीनशॉट आपको यहाँ पे दिया है, और अगर आपको विजिबिलिटी में प्रॉब्लम हो तो प्लीज अपनी टेक्स्ट बुक खोल लीजिए। हमें क्वेश्चन में कहा गया हमें तीन अकाउंट प्रिपेयर करना है। एक हमें प्रिपेयर करना है revaluation account, एक मैंने आपके लिए नेक्स्ट पेज पे बना के रखा है capital account, और एक मैंने आपके लिए बना के रखा है balance sheet. राइट बच्चा, सो हमें तीन अकाउंट प्रिपेयर करना है। थोड़ा सा ऊपर नीचे करना पड़ेगा पेजेस को, देयर इज ए लिमिटेशन, थोड़ी सी लिमिटेशन है स्क्रीन की, बट कोई टेंशन नहीं है, मैं धीरे धीरे बताऊंगा, आप आराम से धीरे धीरे सीखे, मुझे बिल्कुल भी ज-, जल्दी नहीं है। इनफैक्ट मैं आपको एक चीज और बताऊंगा, Illustration number 11 और 12 दोनों सेम कॉन्सेप्ट के साथ है। आप कोई भी एक सम अगर अच्छे से समझ लेंगे तो दूसरा सम आपके लिए ऑटोमेटिकली इजी हो जाता है। ठीक है, चलिए अब मैं सबसे पहले आपको एक इंपॉर्टेंट चीज बताऊंगा। बहुत बच्चों को गलत तरीके से पढ़ाया जाता है, उन्हें स्कूल में सिखाया जाता है कि पहले revaluation account बनाओ, फिर आराम से partners capital account बनाओ, फिर balance sheet बनाओ। Sir that is a wrong method, ये घटिया मेथड है पढ़ने का। आप जब कभी भी Accounts कर रहे हैं, मैं आपको रिकमेंड करूंगा जितने भी Accounts हमें बनाने को कहे गए हैं सारे के सारे साथ में बनाओ, सब में एंट्री साथ में करो। जो एंट्री revaluation में आ रही है उसका इफेक्ट balance sheet में क्या आ रहा है वो भी आप साथ में लिखते रहो, तो आपकी गलती होने के चांसेस बहुत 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 कम हो जाएंगे। सो प्लीज एक एक अकाउंट ना बनाइए, आप तीनों अकाउंट साथ में बना दीजिए। आपके मन में सवाल आएगा सर कैसे पता चलेगा किसमें कितनी जगह छोड़िए? सर कॉमन सेंस से थोड़ा तो, और थोड़ा प्रैक्टिस से सीख जाएंगे। जैसे कि मुझे इस क्वेश्चन में पता चल रहा है कि मेरे पास करीबन करीबन 7 एडजस्टमेंट्स है, राइट। अब अगर 7 एडजस्टमेंट है मतलब मुझे revaluation में मैक्सिमम, मैंने माना कि सारे के सारे एडजस्टमेंट एक ही तरफ आ गए, डेबिट साइड में आ गए, तो 7 एडजस्टमेंट्स के लिए मुझे 7 लाइनें चाहिएगी, प्रॉफिट के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए मुझे 4 लाइनें चाहिएगी, और लास्ट में बैलेंसिंग करने के लिए एक लाइन और, मतलब मेरे को पूरी की पूरी 12 से 13 लाइनें चाहिएगी। आप मैक्सिमम छोड़िए सर, आप 13 लाइंस का revaluation account बनाइए, थोड़ा सा आपको कॉमन सेंस यूज करना पड़ेगा। ज्यादा जगह छोड़ेंगे चलेगा, प्लीज जगह कम मत छोड़िएगा, ठीक है बच्चा। Balance sheet नॉर्मली पूरी की पूरी एक पेज दे दीजिए balance sheet को, क्योंकि balance sheet में एडजस्टमेंट्स को प्लस माइनस करने में जगह लग जाती है।
सो balance sheet को एक पेज दे दीजिए और मैं रिकमेंड करूंगा revaluation account और capital account को आधा आधा पेज बांट दीजिए, आपका मोस्टली काम खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करेंगे। मेरे पास जगह कम है इसलिए मैं खाली एडजस्टमेंट्स आपको यहाँ बताऊंगा, बाकी तो आपको वैसे भी उठा उठा के लिखना है, आपको बहुत ईजिली आ जाएगा। सो स्टार्ट करेंगे हमारे क्वेश्चन के साथ में। हमें कहा गया from the following information pass necessary journal entries and prepare revaluation account and balance sheet after the effect of revaluation in the books of Rajesh and Jagdish. हमारे पास दो पार्टनर है, राजेश एंड जगदीश, इसलिए मैंने यहाँ पे आर और जे उनके इनिशियल्स लिख के छोड़ दिए हैं, समझ जाना दोनों partners के नाम है राजेश एंड जगदीश। चलिए फिर आगे बढ़ेंगे। फिर हमें कहा गया है आ, उनका रेशियो है थ्री टू टू का, उनकी balance sheet हमें दे रखी है और हमें कहा गया अब partners अपना रेशियो चेंज करके इक्वल कर रहे हैं। तो रेशियो चेंज करने से पहले partners कुछ एडजस्टमेंट्स को क्लियर करना चाहते हैं, वो एडजस्टमेंट्स के लिए हमें बनाना पड़ेगा revaluation account. क्या बनाना पड़ेगा बच्चा हमें? हमें बनाना पड़ेगा revaluation account. चलिए मैं बनाऊंगा आपके लिए। सबसे पहला एडजस्टमेंट मुझे दे रखा है, बट हमेशा एडजस्टमेंट स्टार्ट करने से पहले एक काम कीजिएगा, आप कैपिटल के ओपनिंग बैलेंसेस लिख दो जितना हम लिख सकते हैं। ठीक है, रिजर्व्स को डिस्ट्रीब्यूट भी करना चाहे तो हम कर सकते हैं, बट मैं नहीं रिकमेंड करूंगा क्योंकि हो सकता है कि कुछ एडजस्टमेंट में reserve के सामने कोई लायबिलिटी हो तो गड़बड़ी हो सकती है, इसलिए सिर्फ कैपिटल का ओपनिंग बैलेंस लिख दो। भैया मेरे पास कैपिटल था एक लाख चालीस हजार और साठ हजार, मैं खाली partners कैपिटल में जाके लिख दूंगा कि राजेश का कैपिटल था एक लाख चालीस हजार और जगदीश का कैपिटल था साठ हजार। इतना सा लिख दूंगा जिससे मुझे पता चलता रहेगा मेरी balance sheet में कुछ कुछ जो जो इफेक्ट्स मुझे देनी है मेरी क्लियर होती रहेगी। अगर आपकी स्कूल आपको अलाउ करे, बोर्ड एग्जाम तो अलाउ नहीं करेगा, तो आप टिक मार्क्स मत कीजिएगा क्वेश्चन पेपर में, बट आपको याद रखना पड़ेगा, ये हो सके तो छोटा सा एक डॉट कर दो बाजू में कि yes this amount is done. ठीक है, अब हमारे पास जनरल reserve भी, हमारे पास पीएनएल अकाउंट भी है, दोनों के दोनों रिजर्व हमें partners में बांटने होते हैं, बट हम अभी नहीं बांटेंगे, हम वेट करेंगे, हो सकता है एडजस्टमेंट में इनके बारे में कुछ कहा हो। सो दो मिनट के लिए रुक जाते हैं, पहले एडजस्टमेंट सॉल्व करते हैं। Starting with the very very first one, सबसे पहला एडजस्टमेंट हमारा कहता है partners have decided for the revaluation of assets and liabilities, जिसके अंदर हमारा सबसे पहला एडजस्टमेंट है land and building value is to be increased by 20%। हमारे पास लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू है एक लाख, हमें 20% मतलब बीस हजार से बढ़ाना है, मतलब मेरे लिए फायदा हो जाएगा। मैंने कहा था फायदे सारे आते हैं क्रेडिट में, नुकसान आता है डेबिट में, तो बीस हजार का फायदा यहाँ मैं लिख दूंगा बीस हजार और सामने आ जाएगा लैंड एंड बिल्डिंग। और मैंने कहा था इस तरफ बाय आता है, इस तरफ टू आता है, ये बाय और टू आपको जनरल एंट्रीज को इजी करने में हेल्प करेंगे। जो जो बाय तरफ आ रहा है, बाय की साइड में आ रहा है, उसको डेबिट करना है, सामने रिवैल्यूएशन क्रेडिट, और जो टू की तरफ आ रहा है उसे क्रेडिट करना है, सामने रिवैल्यूएशन डेबिट। सो हमने कर दिया लैंड एंड बिल्डिंग में बीस हजार का फायदा, balance sheet में भी इफेक्ट देते हैं। सो हमारे पास लैंड एंड बिल्डिंग था एक लाख, जिसमें हमारे को फायदा हो गया, सो हम कर देंगे रिवैल्यूएशन हो गया उसके अंदर बीस हजार का, और हमारा नेट बैलेंस आ जाता है एक लाख बीस हजार। बच्चा मैं एक चीज आपको अभी भी क्लियर करूंगा, प्लीज आप लोग पूरा लिखिएगा, लैंड एंड बिल्डिंग पूरा लिखिएगा, एल एंड बी मत लिखिएगा।
I have space constraints, तो मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आपको एग्जाम में पूरा लिखना पड़ेगा एवरीथिंग। रिवैल्यूएशन भी पूरा लिखिए, एग्जामिनर पे अच्छा इंप्रेशन क्रिएट होता है, ठीक है। चलिए next one, the value of machine and furniture is to be decreased by 20%। ठीक है भैया, मशीन और फर्नीचर हमारे पास जो भी है उसे डिक्रीज करना है। मशीन है हमारे पास 80,000 का, उसे डिक्रीज करूंगा 20% से, मतलब हो जाएगा 16,000। तो यहाँ आ जाएगा मशीन की वैल्यू हो गई 16,000 से कम, और फर्नीचर हमारे पास 20,000 का, उसे भी डिक्रीज करना है तो वो हो जाएगा 4,000। तो यहाँ आ जाएगा टू फर्नीचर, हमने फर्नीचर को भी 4,000 से कम कर दिया। इफेक्ट साथ साथ में balance sheet में देते रहिए भैया। सो हमारे पास मशीन कितनी थी, हमारे पास मशीन था 80,000 का, जिसमें से हम रिवैल्यूएशन कर रहे हैं जो माइनस हो जाएगा 16,000। सो नेट हमारे पास बाहर आ जाएगा 64,000। सेम हम देखेंगे फर्नीचर के साथ में, फर्नीचर हमारे पास था 20,000 का, सो 20,000 का फर्नीचर था, उसमें से हमें वापस से रिवैल्यूएशन करना है जो हो जाएगा 4,000 और नेट बाहर आ जाएगा 16,000। कितना आ गया बच्चा नेट बाहर? नेट बाहर आ जाता है 16,000। इसके बाद में हम थोड़ा सा आगे और बढ़ना चाहेंगे, आगे देखेंगे और कुछ हमें कहा गया नहीं भैया, सेकंड ट्रांजैक्शन में सिर्फ मशीन और फर्नीचर कहा गया, दोनों का इफेक्ट मैंने दे दिया, एक रिवैल्यूएशन में एक balance sheet में। मैंने कहा था अकाउंट साथ में बनाएंगे तो कभी गलती नहीं होगी, वरना बहुत बार ऐसा होगा आप रिवैल्यूएशन में अकाउंट दे, मतलब रिवैल्यूएशन में आपने शो कर दिया बट आप balance sheet में उस पर्टिकुलर चीज का इफेक्ट देना भूल गए हैं, ऐसा बहुत बार हो सकता है। चलिए third one, now bad debt reserve is not required. भैया मजे हो गए हमारे, हमारे पास बैड डेट reserve था 3,000 का, उसकी जरूरत नहीं है, सो फायदा हो गया। सो यहाँ हम कर देंगे, हमारे को बैड डेट reserve नहीं चाहिए तो यहाँ हम कर देंगे 3,000 और इधर डेटर्स पूरी अमाउंट में लिख दो भैया, जितना डेटर्स था पूरा बाहर लिख दो, डेटर्स पूरा बाहर आ जाएगा 60,000 का, डेटर्स पूरा बाहर आ गया 60,000 का। ठीक है बच्चा, नेक्स्ट वन आगे बढ़ेंगे। हमें कहा गया next 3,000 repairing expenses is required in stock. हमें स्टॉक में 3,000 का खर्चा करना है, मतलब एक तरीके से स्टॉक की वैल्यू को 3,000 से कम करना है, सो नुकसान हो जाएगा। सो स्टॉक में हमारे को खर्चा करना है 3,000 का, सो balance sheet में इफेक्ट दे देते हैं। यहाँ आ जाएगा स्टॉक हमारे पास था 23,000 का, जिसमें से हमें रिपेयरिंग करना है स्टॉक के अंदर, वो रिपेयरिंग है 3,000 की, मतलब मेरी नेट वैल्यू आने वाली है 20,000 की। मैंने स्टॉक की नेट वैल्यू लिख दी है 20,000 की। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो भैया सुनते रहिएगा, मैं अब शायद बोर्ड के बीच में आ रहा हूँ, थोड़ा सुन लीजिएगा, समझ में आ जाएगा, कोई इशू नहीं है। आगे बढ़ेंगे हम थोड़ा सा। An amount of 50,000 amount creditors is not to be paid. हमें क्रेडिटर्स को 5,000 नहीं भरना है भैया, मजे हो गए, फायदा हो गया। तो यहाँ लिख देंगे क्रेडिटर्स को हमें पैसा नहीं भरना है, फायदा हो गया पाँच हजार का। और balance sheet में भी जितने क्रेडिटर्स है पहले उनमें से पाँच हजार माइनस कर देते हैं। नाइन्टी फाइव थाउजेंड के क्रेडिटर्स है, इन्हें पाँच हजार नहीं भरना है, मतलब हमारे क्रेडिटर्स बचे सिर्फ नब्बे हजार के, क्योंकि हमने पाँच हजार के क्रेडिटर्स को राइट ऑफ कर दिया, उन्हें पैसे चुकाने की बारी नहीं आने वाली। भैया मजे हो गए, आराम हो गया आपको। नेक्स्ट वन, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस छह हजार, छह हजार के एक्सपेंसेस देने बाकी है, देने बाकी है मतलब हमारे लिए नुकसान है, तो यहाँ हम कर देंगे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस कितना है भैया, छह हजार है, हमारे लिए नुकसान और वो हमारी लायबिलिटी आ जाएगी। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हमारे लिए लायबिलिटी है, छह हजार हम लिख देंगे लायबिलिटी की तरफ। वैसे ही हमें इनकम मिलने वाली आठ हजार की, भैया फायदा हो गया, फायदा हो गया तो क्रेडिट, इनकम रिसीवेबल है हमारे पास आठ हजार का और ये हमारा एसेट है, तो balance sheet में आप लिखेंगे इनकम रिसीवेबल और अमाउंट में लिख देंगे आठ हजार कि आपको आठ हजार की इनकम मिलने वाली है। ठीक है बच्चा, आपको आठ हजार की इनकम मिलने वाली है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। Next one, investment is to be shown at market value. आपको दे रखा होगा क्वेश्चन में, इन्वेस्टमेंट दे रखा है तीस हजार का बुक, बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू है पच्चीस हजार, मतलब हमें इन्वेस्टमेंट में नुकसान हो गया। सो इन्वेस्टमेंट में हमें नुकसान हो गया पांच हजार का। सो आप यहाँ पे भी कर देंगे, इन्वेस्टमेंट हमारे पास था तीस हजार का, जिसमें से हमें राइट ऑफ करना है पांच हजार, मतलब इन्वेस्टमेंट की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। आपके इन्वेस्टमेंट की वैल्यू आ जाती है पच्चीस हजार। और इसके साथ आपके सारे एडजस्टमेंट समाप्त होते हैं, आपके सारे एडजस्टमेंट्स खत्म हो गए हैं, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, आपके पूरे एडजस्टमेंट्स ब्यूटीफुली हो चुके हैं, फिनिश हो चुके हैं। एक बार चेक कर लीजिए balance sheet में कौन सा आइटम रह गया। लैंड एंड बिल्डिंग आ गया है, मशीन आ गया है, फर्नीचर आ गया है, इन्वेस्टमेंट आ गया है, डेटर्स आ गया है, स्टॉक आ गया है, खाली कैश रह गया है। तो भैया कैश बैलेंस को भी आपको यहाँ एडजस्ट करना पड़ेगा। मैं ऊपर लिखता हूँ, नीचे आपको दिखेगा नहीं, इसलिए कैश बैलेंस आ गया दस हजार। चलिए हमारी balance sheet का एसेट साइड पूरा कंप्लीट हो गया। लायबिलिटी साइड देखते हैं। कैपिटल हमने लिख दिया, क्रेडिटर्स हमने लिख दिया, हमारे पास दो रिजर्व्स बचे हैं। मैंने कहा था रिजर्व्स को हमें बांटना पड़ेगा partners को, partners के रेशियो में। चलिए भैया आ जाते हैं, कितना है reserve? जनरल reserve है दस हजार। तो मैं सबसे पहले बांटने वाला हूं जनरल reserve दस हजार, मतलब हम बांटेंगे दस हजार को किस रेशियो में? हमारे पास रेशियो है भैया थ्री इस टू टू का, मतलब छह हजार और चार हजार। तो जनरल reserve हमने बांट दिया, एक पार्टनर को दिया छह हजार, दूसरे पार्टनर को दिया चार हजार। वैसे हमारे पास दूसरा reserve और है, दूसरा reserve है हमारे पास आ, profit and loss account, वो पंद्रह हजार है, तो उसको भी हम बांट देंगे। तो यहाँ हम लिखने वाले हैं profit and loss account, P N L account. पंद्रह हजार को वापस से आपको थ्री टू टू में बांटना है, तो पंद्रह हजार divided by five into three, तो एक पार्टनर को आप देंगे नौ हजार और दूसरे को आप देंगे छह हजार। इसके साथ आपने रिजर्व्स भी बांट दिए भैया। सो इस तरीके से हमारी balance sheet की सारी एंट्रीज हो गई है। हमने balance sheet पूरा का पूरा खाली कर दिया है, सारे इफेक्ट्स हो चुके हैं, कैश बुक भी हो चुका है। अब कुछ नहीं करना है, बैलेंस निकालना चालू करो भैया, बहुत सिंपल काम है। चलिए देखते हैं revaluation में कितना प्रॉफिट या लॉस है। क्रेडिट साइड में बीस हजार प्लस तीन हजार प्लस पांच हजार प्लस आठ हजार और डेबिट साइड में हमारे पास है सोलह हजार माइनस चार हज़ार, माइनस तीन हज़ार, माइनस छः हज़ार और माइनस पाँच हज़ार। तो हमारे को फायदा हो रहा है दो हज़ार रुपए का, जिसे हमें बांटना है थ्री टू टू के अंदर, राइट। मतलब एक को मिलेगा बारह सौ, एक को मिलेगा आठ सौ, तो हम कर देंगे रिवैल्यूएशन प्रॉफिट। किस किस को देना है भैया? हमें देना है राजेश को, जगदीश को। एक को दिया बारह सौ, एक को दिया आठ सौ, टोटल बाहर आ गया दो हज़ार। और ये बारह सौ आठ सौ यहाँ भी दे दीजिए, बारह सौ यहाँ आ गया, आठ सौ यहाँ आ गया, दैट इज revaluation प्रॉफिट। ठीक है भैया, चलिए कैपिटल का बैलेंस निकाल लेते हैं। तो एक लाख चालीस हजार प्लस छह हजार प्लस नौ हजार प्लस बारह सौ, तो हमारा कैपिटल का आंसर आएगा one lakh fifty six thousand two hundred. वैसे ही दूसरे का निकालते हैं, साठ हजार प्लस चार हजार प्लस छह हजार प्लस आठ सौ, तो इसका आंसर आएगा सत्तर हजार आठ सौ। ये आ गया हमारा कैपिटल का बैलेंस, इसे balance sheet में लिख देते हैं one lakh fifty six thousand two hundred एक पार्टनर का है, सो एक पार्टनर का आ गया one lakh fifty six thousand two hundred और दूसरे पार्टनर का आ जाता है सेवेंटी थाउजेंड एट हंड्रेड। एक राजेश का है, एक जगदीश का है। अब टोटल कर लीजिए, so one fifty six two hundred plus seventy thousand eight hundred plus नब्बे हज़ार प्लस छः हज़ार, मतलब आपका balance sheet का टोटल आना चाहिए three lakh twenty three thousand. Check करो भैया, दूसरी तरफ भी सेम आ रहा है, दस हज़ार प्लस एक लाख बीस हज़ार plus sixty four thousand plus sixteen thousand plus sixty thousand plus twenty thousand plus eight thousand and plus twenty five thousand. Check करते हैं, क्या बात है भैया, हमारा आंसर तीन लाख तेईस हजार दोनों तरफ आ रहा है। मतलब बम बम बोले भैया, आपका पूरा का पूरा सम करेक्ट है, आपको एग्जाम में पूरे के पूरे मार्क्स मिलेंगे इस क्वेश्चन के लिए। ये क्वेश्चन करीबन करीबन आठ से दस मार्क का होगा एग्जाम में, अगर बोर्ड वालों ने पेपर पैटर्न चेंज नहीं किया तो। तो ये क्वेश्चन में आपको पूरे मार्क्स इजीली मिल रहे हैं बच्चा, right enough. So I hope आपके लिए Illustration number 11 मैंने बहुत सिंपल किया है। मैंने आपको सम करने का तरीका सिखाया है, आपको सम कैसे करना है मैंने आपको वो सिखाया है, और वो तरीका आपके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। सो प्लीज़ गलती मत कीजिएगा, सम को साथ में कीजिएगा, सम को लगातार कीजिएगा, सम में डिले मत रखिएगा। This is very important, right बच्चा। So I hope illustration number 11 simple है, और मैं चाहूंगा Illustration number 12 आप खुद करो यार, बहुत ईजी इलस्ट्रेशन है, आना चाहिए। देखो अकाउंट्स की सबसे खास बात क्या होती है, जितना स्तर फोड़ोगे उतना सीखोगे। यस, कभी डरने का नहीं, क्वेश्चन पढ़ के बिल्कुल क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो, बिल्कुल डरो मत, एकदम बेझिझक होकर क्वेश्चन अटेम्प्ट करना चालू करो। मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपको बिल्कुल तकलीफ आनी नहीं है, आपके लिए सब कुछ बहुत ईजी होगा, आपके लिए सब कुछ बहुत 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 सिंपल होगा, राइट बच्चा। तो चलिए इलस्ट्रेशन 11 पे हम यहाँ पे ये सेशन स्टॉप कर देंगे। Illustration number 12 आपका होमवर्क रहेगा, आपको पूरा कॉन्फिडेंस से करना रहेगा, आपको 100% आएगा। और अगर बाई चांस नहीं आया सर लिखिएगा कमेंट में, मैं अगले वीडियो में भैया वो भी आपके लिए करके दिखाऊंगा आपको, ठीक है। सो अब हमारा नेक्स्ट वीडियो में हम करने वाले हैं एक्सरसाइज के क्वेश्चंस। तब तक के लिए बाय बाय।